को बच्यों आधमें फिर आपका वैलकम कर रहा हूं हमारी साइफ की class में है है तो बेटाम ने न्या चेप्टर शुरू किया हुआ है इसका नाम है getting to know plants फिर सबसे पहले मैंने आपको plant के parts के बारे में बताए गोती है जो जो brown team color होती है फ्रिशूट वोती जो green इन तोती है और जो strip यायनी शूट को frankie भी भोलते है इसके ओपर क्या-किया मिलताए आपको लीव्गेंव मिलते हैं कि और जो हमारी स्ट्रेम वो फोटो संथेसिस में मदद करती है यानि प्लांट्स का खाना बनाती और कहां पर फोटो संथेसिस होता है लीव समें क्योंकि इनके पास क्या होता है पूरे जो ग्रीन पार्ट होता है प्लांट का उसके वास chloroplast होता है यह तरह की pigment होती है जिसकी मदद से carbon dioxide और water use करके plants अपना food बनाते हैं जिसको starch बोलते हैं फिर जो root वाला part है बेटा root part होता है जिसके अंदर branches भी होती है root के और यह brown color की होती है और इसका main काम है एक तो plant को बेटा पूरे का पूरा सीधा रखना मिटी में खड़ा करने की मदद करना strength provide करना plant को पानी provide करना plant को food provide करना और plant को nutrition भी provide करना ठीक है उसके बाद यह major काम है तो जो root होती है वो positively geotropic negatively phototropic होती है positively geotropic का मतलब होता है यह root अंदर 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 किसकी दरफ जाती है ground की दरफ gravity की दरफ और जो shoot यह stem होती है वो positively phototropic होती है यह phototropic का मतलब होता है यह किसकी तरफ जाती है towards the light फिर मैंने आपको बेटा तीन चीज़े बताएं थी herbs shrubs and trees trees तो जो plant होते हैं वो major 3 भाग में divided है herbs जो बहुत ही छोटे plant होते हैं जिनकी stem बहुत weak होती है shrubs trees जो हमारे size के plant होते हैं और जिनकी जो stem होती है वो woody होती है hard होती है trees जो हमारी height से भी बहुत बड़े plant होते हैं ठीक है उनको trees बोलते हैं फिर बेटा उसके बाद मैंने आपको करवाया था creepers and climbers creepers होते हैं बेटा जो बिल्कुल सीधे नहीं कभी उख सकते हैं ठीक है सीधे क्यों नहीं उख सकते हैं क्योंके यह weak होते हैं weak होने के कारण यह सीधे नहीं उखते तो यह हमेशा ground के साथ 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 चलते हैं creepers हमेशा ground के साथ चलते हैं ठीक है उसके बाद हमारे पास आया था climbers climbers वो होते हैं जो climb करते हैं उपर की तरफ पर उनको support की बहुत जरूरियत होती है जैसे grape wine हो गई जैसे आपका money plant हो गया इस plant को उपर चड़ने की बहुत need होती है support के बगएर यह grow नहीं करता तो आपने notice किया होगा कि money plant का हमेशा जो सबसे लंबी इसकी branch होती है जो stem होती है उसको हम धागे से बांद के support पर लगा देते हैं तो उस धागे stem को अलग अलग closely observe करोगे हर plant की जो stem होगी major 99.9% वो हरे रंकी होगी अब वो हरे रंकी की होगी बिटा क्यूंकि उसको photosynthesis करना है उसको खाना बनाना है और plant का जो खाना होता है न वो होती है starch starch plant का खाना होती है अच्छा और वो photosynthesis में मदद करता है photosynthesis क्या process है वह process जिसमें sunlight की मदद से carbon dioxide की मदद से water की मदद से और minerals की मदद से plant अपना खाना बनाते हैं आगे तो आपको लग लग पार्ट देखने को मिलेंगे stem के उपर क्या क्या पार्ट आपको आज आप लोगोंने क्या करना आपके घर में गमले जरूर होंगे आप उसके अंदर green stem को देखना आप देखोगे तो उसके अंदर आपको leaves देखने को फ्लावर्स देखने को मिलेंगे aurn सभी चीजों को देखने हैं बीजोती हैं और फ्रूट्स भी होता है parting leaves, branches, birds, flower and fruits. Flower और fruits के बारे में तो आपको बता है. Birds के बारे में बता देता हूँ आपको. Bud होता है, पेटा. वो एक छोटे सा aperture होता है, जो दीरे-दीरे plant के ओपर present होता है. और यह दीरे-दीरे fruits में convert होता है. यह प्लावर में convert हो जाता है. ब्रांचिस तो आपको पता ही है लीव आपको पता है तो आईए हम एक एक्टिविटी करकर देखते हैं जिससे हमारी जो नौलेज है वो थोड़ी और इन्हेंस हो जाएगी तो हमें क्या क्या चाहिए आपको एक ग्लास चाहिए पानी चाहिए रेड ब्लू और इंक चाहिए और सॉफ्ट स्टेंट चाहिए simple way में मैं आपको बता देता हूँ इसमें क्या करना है आपने एक glass लेना है गांच का उसके अंदर पानी भरना है उसके अंदर कुछ drops डाल देना बेटा आप ink की चाहे तो red ink है तो red ink डाल दो blue ink है तो blue ink डाल दो अगर आपके घर में बेटा red or blue ink नहीं है क्योंकि आजकल ink pots तो यूजली अब तो कतम हो गया ना क्योंकि technology ने इतना ग्रो किया कि अब इंक सीधाई pens में फिल होके आती है ना हमें फिल नहीं बढ़ती बार-बार तो अगर आपके पास ink नहीं है तो आप नील भी यूज़ कर सकते हो ठीक है तो blue color की नील यूज़ करते ना बेटा कपड़ दोने के लिए अब वो भी यूज़ कर सकते हो एज़ा color तो उसकी few drops डालना तो Robin blue जिसके नाम से आती है यह उसकी few 4-5 drops डालना आपको dark blue color का glass में पानी मिलेगा अब आपने क्या करना है एक पत्ते को काटना है प्लांट के उपर से उसकी छोटी सी ब्रांच के साथ अब यह जो पत्ता आपने काटा है ब्रांच के साथ इसको आप डाल दो जी glass के अंदर और glass के अंदर डालने के बाद आप उसको as it is छोड़ दो ठीक है at least 4-5 गंटे के लिए छोड़ दो कि तो 4-5 गंटे के बाल आप नोट करोगे कि जो leaves का आपको blue color के light blue color का leaf लगने लग जाएगा ब्रांच भी आपको blue color की लगने लग जाएगी ऐसा क्यों हुआ जैसे हमारी बॉडी में छोटी छोटी आर्ट्री और वेंज होती है जिन में बलड पंप होता है बलड चलता है उसी तरह प्लांट में भी एक पटिकुलर टिश्यू चलता है जो आप बड़ी ग्लास में जाके और अच्छे से पढ़ोगे नाइंत में तो आपको पता चलेगा कि हमारा जो प्लांट है वह वाटर और फूड को कंड़क्ट करता है तो इस एक्सपेरिमेंट से यह प्रूव हो आईए देखे पढ़ते हैं तो आपको ग्लास चाहिए इंक चाहिए सॉफ्ट स्टेम चाहिए पाने डालिए ग्लास में वन थर्ड औ आपको बने बताया था भी जो रॉबिन बलू डाल दो या फिर आप नील डाल दो फिर आप उस स्टेम का बेस काट कर दो और उसको ग्लास में डाल दो जैसे यहां पे दिखाया वाद दिखा है इस सेटप को अब्जर्व करो क्या कलर में के चेंज में के अपिरेंस हा ही करोगे दीरे दीरे जो color है वो stem के अंदर आ जाएगा अगर हम इसको जादा समय के लिए छोड़ देंगे apparatus को as it is तो जो leaves होते हैं उनकी veins के अंदर भी leaves की veins के अंदर भी color आ जाएगा इनको veins बोलते हैं तो इस activity से में क्या पता चला कि stem मदद करती है water को upward move करने में तो water और mineral leaves तक पहुंचते हैं plant parts के साथ attach होती stem तो water minerals leaves तक किस तरह पहुंचते हैं with the help of stem तो अगर आप इस stem को बाहर निकाल के कट करके microscope में देखोगे तो ऐसा आपको circle मिलेगा तो उसके अंदर आपको जगा जगा पे green color की ink मिलेगी तो यानि इस stem ने water को conduct किया था ओके बटा अब हमारे पास एक leaf आ गया के leaf के parts क्या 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 पहले मैं आपको leaf के part दिखा देता हूं यह देखो गटा यह है हमारा एक leaf यह head stem यह बीच में आती है branch और जहां से leaf शुरू होता है जो उसका base होता है उसको petiol बोलते हैं और जो leaf का margin होता है leaf का margin को lamina भी बोल देते हैं blade भी बोल देते हैं ठीक है so leaf के margin को lamina भी बोल देते हैं blade भी बोल देते हैं और उनमें ठेट सारी veins होती है तो आईए तो डिटेल में पढ़ते हैं इसको देखो जी आपको क्या करना है observe करना है leaves कुछ plants के leaves को observe करना और आपने देखना उनको draw भी करना अपनी notebook में क्या सारे leaves सेम होंगे shape और color में एक तो बात है जी color तो नहीं maximum green color के leaves मिलेंगे पर shape आपको अलग-अलग मिलेंगी अलग-अलग plant की अलग-अलग shape होती है पर एक common shape होती है इस तरह गी maximum plant की जो leaves होते इस shape की होते ठीक है ठीक है leaves stem के साथ कैसे attach होते वो मैंने आपको अल्रड़ी part बता दी एक part होता पीटियोल जिसकी मदद से वो stem से attach होते और एक broad green color का part होता leaf के पास बोड़ी बिल्कुल पतला होता इसको हम lamina बोलते है margin भी बोलते है तो हम बड़ी एसानी से leaves में इसको देख सकते है अब हम leaf को और अच्छे से कैसे जानेंगे impression के साथ ठीक है अब हमारे पास एक activity है जिससे हमें पता चल जाएगा कि हम leaf को कैसे explain करेंगे सबसे पहले आपको leaf लेना उसको white sheet के paper के अंदर रखना अपनी notebook में अच्छा और उसको बिल्कुल ऐसे आपने क्या करना है एक white page लिया उसके ओपर leaf रख दिया और दूसरे white page से उसको cover कर दिया और अपनी pencil के tip के साथ आपने उसको rub करना शुरू करना है देखो जब आप अंदर leaf ऐसे जैसे हम एक तरह से बेटा वो अगर आपको याद होगा carbon paper यूज़ करते हैं उस तरह से हमने इसको rub करना शुरू करना तो after some time आप notice करोगे आपको paper के उपर impression मिनने लग जागा leaf का तो इसमें आपको leaf के अंदर जो lines मिलेगी उनको veins बोलते हैं ठीक है और center में एक मोटी line चल रही होगी जो मोटी line चल रही यह वाली line बिटा है यह जो बीच में चलती है मोटी और इस leaf में भी दिख रही है देखो यह जो बीच के वाली line है इसको midrib बोलते है और इसके राउंड जो पत्ली line है उनको veins बोलते है और इसको leaf venetion बोलते है लीफ venetion के बारे में बड़ी classes में आपको पढ़ाया जाएगा इनकी types के बारे में तो अगर तो leaf में venetion चल रही है जिग-जग order में यह देख यह हमारा leaf है यह center में चल रही है बेटा midrib ठीक है इसको बोलते है midrib अगर तो leaves में venetion चल रही है जिग-जग order में तो इसको बोलते है reticulate venetion जब जिग-जग order में चले अब अगर हमारे पास leaf ऐसा है उसके center में midrib है पर जो चोटी veins में वो भी ऐसे सीधी-सीधी चल रही है तो इस तरह की venetion को बोलते है पैर लल पैरलल venetion ठीक है parallel venetion वल लीफ आपको न घास के पत्ते ज़रूर अगर आप देखो जो घास उकती है उसके पत्तों में आपको parallel venetion बहुत देखने को मिलेगी aloe vera में आपको parallel venetion देखने को मिलेगी फिर उसके बाद people हो गया ठीक है फिर द्योदार हो गया इन सभी में आपको reticulate venetion मिलेगी अब आगे तो आज आपने को और काम करना जितने leaves होंगे अब सभी में venetion जरूर देखना कि किस तरह से veins है क्या वो सीधी है क्या वो parallel है क्या वो reticulate है यह सारा आज आपका homework है ठीक है और फिर उसको पर आपको remove करने की लीव को remove करने की जरूरत नहीं है प्लांट के उपर ही आप उसको study कर सकते हो ठीक है तो आपको pattern याद करना है आज और आपने देखना है कि आपके प्लांट में reticulate venetion थी के parallel reticulate मतलब zigzag जो मैंने अभी आपको बना के दिखाई zigzag venetion थी के ctcdd parallel venetion तो आज का lecture यहीं तक है आप hope आपको समझाया होगा तो जो आपने आज करना है वो भी मैं homework आपको भेज दूँगा तो आज तक के लिए इतना है signing off for today best of luck stay home stay safe and study hard